संयुक्त किसान मोर्चा ने सोमवार को जिला कलिक्टर कार्याले के बाहर अपने विबिन मांगो को लिखकर प्रदेशन करते हुए प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी का पुतला दहन किया इस दोरान सेयुक्त किसान मोचा के लोगों ने बताये कि केंद सरकार ने हर बार केवल किसानों के साथ विश्वासगात किया है इसलिए आज विश्वासगात दिवस के रूप में ये बिरोध प्रदेशन किया जा रहा है राजेश सिंग्भी ने बताया कि हमारी मांगे हैं MSP की कानूनी गारेंटी के लिए कमिटी बनाने के वादे को सरकार पूरा करें किसान अंदुरन के दोरान दर्ज केस वापस देने के लिखित आश्वासन पर अमल करें लखिमपूर खीरी हत्याकान के लिए जिम्वेदार मंतरी अजे मिश्र टेनी को बरखास्त किया जाए आदी मांगू को नेकार प्रधार मंतरी नरेंदर मोदी का पुतला फूपते हुए राश्टुपती के नाम ग्यापन सौपा गया हमारे तेश में कर demons कों लेग और ये लिखित में समझ होता है कि किसान मोचा से व efficient की वश्वी सभी कमेटी बनाएंगे जो भी मुकद में दर्ज हुए इस आंदोरन में उनको वापस लेंगे साथ इसाथ जो भी परिवार में जिन में शहीद हुए किसान 700 के लगबग उनके परिवार को मुआज़ा देने के साथ नोकरी भी देंगे लेकिन देड़ महिने से उपर समय हो गया है ना तो कोई कमेटी जिलों में आज ये प्रदेशन करके ये राश्पते के नाम यापंदे करिये मांग कर रहे हैं कि जो लिकिश समझो तो क्या है इस लोग तुम्तिर पर विश्वास करेंगे जब प्रदान मंतरी विकिश समझोता करता है किसान मोर्चों से लेकिन उसको लागू नहीं किया है इसलिए वो याद दिना लेकि आज पूरे देश में विश्वास गात दिवस के रूप में आज के दिन को मना रहे हैं